हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है Exam Master चैनल में और आप सब देख रहे होंगे कि यहाँ पर एलटी ग्रेड की शिक्षक भर्ती से संबंधित कुछ खबर निकल के आई है आज के न्यूज़पेपर में कि भाई योग्यता के विवाद में फंसे 6970 पदों पर भर्ती शीघ्र, है ना। ऐसी खबरें आप पिछले तीन चार सालों में कई बार देखे होंगे, कई बार न्यूज़पेपर में आ चुकी हैं ये खबरें। आपने देखा होगा कि जो प्राथमिक की शिक्षक भर्ती है वो अनुपात समानुपात में फंसी है। जो छह से आठ की भर्ती है उसका दो दो बार रिजल्ट आ चुका है, लेकिन अभी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। कक्षा नौ दस में अगर देखा जाए एलटी ग्रेड की भर्ती तो ये समकक्ष अर्हता नाम का एक बीमारी है जो सरकार के द्वारा या कह लीजिए प्रशासन के द्वारा लग गई है इस भर्ती में, और वो समकक्ष अर्हता को शायद अब ये क्लियर कर रहे हैं। ये आज के पेपर की है स्थिति, देख लीजिए यहाँ पर बताया गया है कि भाई उत्तर प्रदेश के लोक सेवा आयोग में योग्यता विवाद में फंसे 6970 पदों पर भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू करने जा रहा है। यानी जो एलटी ग्रेड की भर्ती है इसमें लगभग 3000 कुछ पद अभी जुड़ेंगे जीआईसी प्रवक्ता के, तो ये 10000 से ज्यादा पद हो जाएंगे इसके, ठीक है। ये 6970 यानी लगभग 7000 पद मान लीजिए केवल एलटी ग्रेड के हैं। इसमें जब ये प्रवक्ता वाले 3000 प्लस पद जुड़ जाएंगे तो ये आपका 10000 से ज्यादा भर्ती आ जाएगी लोक सेवा आयोग के द्वारा। और इसमें क्या कहा गया है, कार्मिक विभाग के जो विभागाध्यक्ष हैं इन्होंने ऐसे प्रस्तावों को संशोधित करते हुए आयोग को भेजने का निर्देश दे दिया। यानी जो समकक्ष अर्हता या योग्यता से रिलेटेड जो विवाद थे उनको सॉल्व करके इन्होंने आयोग को भेजने का निर्देश दिया है। अब इसमें ग्रुप सी और ग्रुप डी के पदों पर जो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास है, समूह का व खा के पदों पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग भर्ती करता है। देखिए ग और घ में यूपी ट्रिपल एस सी से होती है, लेकिन समूह का यानी ग्रेड ए और ग्रेड बी में उत्तर प्रदेश करता है। अब स्नातक की समकक्ष अर्हता, ध्यान दीजिएगा, जो समकक्ष अर्हता का विवाद था एलटी ग्रेड में वो था स्नातक की समकक्ष अर्हता। एक बात बताइए कि ये जो नियम कानून है ये बहुत पहले के बने हैं, है ना, क्या इसके पहले एलटी ग्रेड की भर्ती हुई नहीं? फिर आया समकक्ष अर्हता का विवाद और चार साल का लगभग गैप इस भर्ती में हो गया। 2018 मुझे याद है पेपर हुआ था जुलाई में, 29 जुलाई को। उसके बाद से कोई एलटी ग्रेड भर्ती नहीं हुई। बीच में अभी 2020-21 में जीआईसी प्रवक्ता का पेपर हुआ था, प्री और मेंस। तो इतने लंबे लंबे गैप सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा विवाद जो ये चाहे तो एक मीटिंग दो मीटिंग में बैठ के सॉल्व कर सकते हैं, इस विवाद से चार साल से भर्ती रुकी हुई।
समझ रहे हैं आप? मतलब इतने योग्य अधिकारी हैं कि अगर मीटिंग करें तो दो मीटिंग, तीन मीटिंग में विवाद सॉल्व हो जाए। आप भी जानते हैं कि अगर करना चाहें तो कोई ये विवाद नहीं है समकक्ष भाई, जो विवाद है उसको सॉल्व करके दे दो एलिजिबिलिटी, बच्चे फॉर्म डालें, ठीक है। लोक सेवा आयोग ने 6970 पदों पर भर्ती से संबंधित मिले प्रस्ताव को संबंधित विभागों को वापस कर दिया था। यानी इसके बाद क्या हुआ था, भर्ती से संबंधित जो प्रस्ताव थे उसको लोक सेवा आयोग ने क्यों वापस किया, क्योंकि स्नातक समकक्ष अर्हता का विवाद था। लेकिन अब आपको लग जाना चाहिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि दो तीन सवाल है एटी ग्रेड से रिलेटेड। क्या प्री मेंस होगा, क्या टेट सी टेट मांगेगा, ये सारे कुछ सवाल हैं। तो ये विवाद तो समकक्ष अर्हता का खत्म हो गया, स्नातक से रिलेटेड विवाद था। अब कई सारे स्नातक कोर्सेज जो है वो एलिजिबल हो जाएँगे एलटी ग्रेड के लिए, क्योंकि कुछ लोग थे बीटेक वाले थे, बीसीए एमसीए वाले थे, ये सब क्या थे, ये स्नातक की समकक्ष अर्हता रखते हैं। दूसरी बात, जैसे हिंदी और संस्कृत का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है कि भाई इंटर में चाहिए संस्कृत, लेकिन जिसका ग्रेजुएशन में है उसको भी एलिजिबिलिटी मिलेगी अब। तो ये कुछ समकक्ष अर्हता विवाद थे जो मामला निपट गया है। अब दो तीन चीजें, क्या प्री और मेंस एग्जाम होगा, ये बहुत बड़ा सवाल है कि कक्षा 9 से 10 लेवल की भर्ती में क्या प्री और मेंस होगा। तो अभी ऑफिशियल जानकारी इस पर कुछ नहीं है। ऑफिशियल अगर हम माने तो अभी तक वही व्यवस्था जो 150 नंबर वाली थी, लेकिन कहते हैं ना गुप्त सूत्रों से या कुछ बातों से, कर्मचारियों से, लोक सेवा आयोग से ये सुनने को आ रहा है कि 9 से 10 में भी ये क्या करेंगे, प्री प्लस मेंस की व्यवस्था करेंगे। और प्री प्लस मेंस की व्यवस्था होगी तो कैसी होगी, तो प्री तो बिल्कुल हूबहू आपका ऐसा ही होगा जैसे अब तक होता आया है, 150 नंबर का प्री एग्जाम जो तैयारी चल रही है, जिसमें 30 नंबर आपका LT GS का रहेगा ही रहेगा और 120 नंबर आपका सब्जेक्ट का रहेगा, और ये एकदम वैसे ही रहेगा, एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे आपके, निगेटिव मार्किंग रहेगी एक बटा तीन की, सेम टू सेम ये प्री बना देगा। यानी अब तक जो एलटी ग्रेड का पेपर होता था सेम चीज को ये प्री बना देंगे। और मेंस को क्या करेंगे, इंटरव्यू नहीं होगा, ठीक है, मेंस को क्या करेंगे, डिस्क्रिप्टिव रख देंगे। डिस्क्रिप्टिव में जो है आपको आंसर लिखना रहेगा, पाँच छह लाइन में उत्तर लिखना रहेगा, जैसा कि जीआईसी प्रवक्ता में होता। अगर चेंज होगा तो, जिसकी उम्मीद मुझे तो बहुत कम लग रही है कि कक्षा 9 से 10 लेवल की भर्ती में प्री और मेंस नहीं होना चाहिए। नहीं तो आप ध्यान दीजिए, जो टीजीटी पीजीटी का भर्ती होता है, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग से, वहाँ पर केवल एक सिंगल पेपर है और सिंगल सब्जेक्ट है। वहाँ जीएस भी नहीं, आप देख लीजिए। लोक सेवा आयोग की वजह से यहाँ तीस नंबर का जीएस भी बच्चों को पढ़ना पड़ रहा तो क्या ये काफ़ी नहीं था जो प्री और मेंस लगाया जाएगा? कक्षा नौ से देखिए, हर भर्ती का एग्ज़ाम कराने का एक लेवल होता है है ना? तो अब तक जो लेवल होता था वो यही डेढ़ सौ नंबर का पेपर होता था और यही सर्वमान्य। अब प्री और मेंस अगर करेंगे तो भाई पूरा पैटर्न बदल जाएगा। ये सेम रहेगा आपका, ये प्री बन जाएगा जो पेपर अब तक जिससे आपको नौकरी मिलती थी, ये प्री बन जाएगा। इसमें आपके अच्छे नंबर आएँगे तो मेंस लिखने को मिलेगा। मेंस लिखने को मिलेगा का मतलब ये है कि आपको प्रश्न का उत्तर स्वयं लिखना होगा, वहाँ एमसीक्यू नहीं रहेगा, बहुविकल्पी नहीं रहेगा, ऑब्जेक्टिव नहीं रहेगा, वहाँ आपको स्वयं की नॉलेज से, जैसे आपने कभी आ, क्रेट वगैरह का एग्ज़ाम दिया हो तो दो पेपर होते हैं उसमें, एक ऑब्जेक्टिव होता है, एक डिस्क्रिप्टिव होता है लिखने के लिए, है ना, जो पीएचडी के एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं उसमें आपने ये चीज महसूस किया होगा, या कभी जीआईसी प्रवक्ता का पेपर दिया होगा तो आपको पता होगा कि जीआईसी प्रवक्ता में ये होता है। अब सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का विवाद सॉल्व हो गया है, समकक्ष अर्हता का विवाद सॉल्व हो गया है, और ये मुझे नहीं लगता कि प्री और मेंस होगा, मुझे लगता है कि वही पुराने पैटर्न पर एग्जाम कराएगा लोक सेवा आयोग, क्योंकि ज्यादा व्यवस्था करनी पड़ती है बच्चे को। आपको दो बार सेंटर करना, दो बार पेपर बनाना, कॉपी चेक करना, ये सब थोड़ा चीजें ज्यादा होती है, ठीक है। तो अभी ऐसी कोई खबर नहीं है, देख लीजिए। आयोग और बोर्डों को निर्देश किया उनके यहाँ जितने भी पदों में प्रस्ताव पहुँच चुके हैं उनके विज्ञापन निकालते हुए आवेदन लेना शुरू कर दिया जाए। बैठक में समकक्षता का मामला उठा। लोक सेवा आयोग ने बताया कि स्थिति स्पष्ट न होने से कुल इक्यावन प्रस्ताव वापस कर दिए गए, जिनमें छह हजार नौ सौ सत्तर है। कार्मिक विभाग ने स्नातक की समकक्षता तय कर दी है, यानी समकक्ष अर्हता का विवाद खत्म हो गया है। जो विभागाध्यक्ष इनको निर्देश दे गया कि ऐसे जितने भी प्रस्ताव वापस मिले उन्हें संशोधित करते हुए लोक सेवा आयोग को वापस भेज दो। जैसे ये प्रस्ताव वापस आया लोक सेवा आयोग के पास, तुरंत भर्ती का नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो आप सब ओटीआर अभी से लोक सेवा आयोग का ओटीआर भर दीजिए, जिससे आपका एलटी ग्रेड वैकेंसी का फॉर्म आए तो आप भर सकें। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसकी तैयारी कहाँ से करें। तो दोस्तों जीएस के लिए कंप्लीट पैकेज आपको मिलने जा रहा है Exam Master की तरफ से। आपको करना क्या इस पैकेज को मंगाने के लिए हमारा नंबर आपको नीचे ये चल ही रहा है चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे। आप यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए इसका डेमो, भाई LTGS best hard copy notes है ना, LTGS best hard copy notes, ये आप यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए, एक वीडियो आ जाएगा और उस वीडियो में आप देखेंगे, ये देखिए नंबर एक पे वीडियो आएगा चार मिनट तिरपन सेकंड का, और इसमें आपको मिल जाएगा, ये देखिए LTGS का बेस्ट हार्ड कॉपी नोट्स, ये सात आठ पार्ट में है। जो आपका जीएस वाला सेक्शन है, इतिहास, भूगोल, राजनीति, लोकनीति, अर्थशास्त्र, है ना, पॉलिटी। इसके बाद आप देखेंगे कृषि विज्ञान, विज्ञान, गणित, और करंट अफेयर। तो ये एक कंप्लीट पैकेज आप अपने घर मंगा करके जीएस पढ़ना शुरू कर दीजिए। और सब्जेक्ट का नोट्स अगर मंगाना चाहते हैं तो सब्जेक्ट का नोट्स भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। जैसे कि हमारे यहाँ सब्जेक्ट के कौन कौन से नोट्स है, हिंदी का नोट्स है, अंग्रेजी का नोट्स है, संस्कृत का नोट्स है, है ना। फिर गणित का नोट्स है, विज्ञान का नोट्स है, साइंस जो फिजिक्स केमिस्ट्री वाला है, बायोलॉजी का नोट्स है, होम साइंस का नोट्स है, इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र और पॉलिटी का नोट्स है, एसएसटी में कंप्लीट नोट्स है। तो कहने का मतलब यह है कि आप ये नोट्स अगर मंगा लेते हैं तो लोक सेवा आयोग जब भी नोटिफिकेशन निकालेगा, ये नोट्स ऐसे छात्रों का है जिनका सिलेक्शन हो गया है एलटी ग्रेड में, जिन्होंने अच्छी तैयारी की थी, तीन चार साल पढ़ा था, उनको फिर से लिखवा करके एक अच्छी राइटिंग में एक जगह यूटिलाइज करके, और साथ में पीछे एमसीक्यू भी दिया गया है, पीछे प्रैक्टिस भी दी गई है, तो आपका नोट्स प्लस प्रैक्टिस दोनों हो जाएगा इस नोट्स से। तो सब्जेक्ट का नोट्स मंगाना है या जीएस का नोट्स मंगाना है, सिर्फ एक ही नंबर है, डेमो आपके सामने है। बेहतरीन हैंड राइटिंग के लिए हमारा चैनल जाना ही जाता है, चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे, इस नंबर पर आप सब लोग संपर्क करके तुरंत अपने नोट्स ऑर्डर कर लीजिए। चाहे आप सब्जेक्ट के नोट्स मंगा लीजिए, चाहे आप जीएस के नोट्स मंगा लीजिए, और अगर बैच आपको लेना है जीएस का तो ये भी मिल जाएगा, इसकी शुरू से तैयारी मिल जाएगी। इसके लिए Exam Master ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। तो कहने का मतलब अब लग जाइए, क्योंकि वो बयार अब चल पड़ी है और मुझे लगता है कि अब प्राइमरी और ये जो एलटी ग्रेड है, टीजीटी पीजीटी, इन सब भर्तियों का विवाद सॉल्व होगा और एक साथ अब उत्तर प्रदेश में भी आपको वैकेंसी देखने को मिल सकती है। तो आप सब लोग तैयार हो जाइए, चुनावी आचार संहिता के पहले कुछ अच्छा होगा। Thank you so much.